नमस्कार दोस्तों, Genius Learning Classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम करेंगे exercise8.1। Exercise8.1 application of integrals की एक्सरसाइज है। देखिए, application ऑफ इंटीग्रल का मतलब है हम इसमें integration की application या फिर उसके यूज़, ठीक है, वो चीज़ पढ़ेंगे। और काफ़ी इजी है दोस्तों, बस आप थोड़ा सा बात समझिएगा कि exercise8.1 में हम लोगों को ना एरिया फाइंड करना होता है। क्या फाइंड करना होता है इसमें हमें? एरिया। अगर आप ये सारे क्वेश्चंस देखेंगे, देखिए स्टार्टिंग से अगर आप देखेंगे सारे क्वेश्चंस में, देखिए पहला वाला question ये जो बता रहे हैं क्या है, एरिया फाइंड करना होगा, एरिया अंडर सिंपल कर्व्स, है ना। देखिए इसमें भी एरिया फाइंड करना है, और आगे आप देखें तो इन सब में भी क्या करना है हमें, ये ग्राफ बने हैं ना, इन सब में हमें क्या करना है, सिर्फ एरिया फाइंड करना है। अब वैसे तो ये बच्चों को काफ़ी ज़्यादा टफ सी लगती है एक्सरसाइज, है ना, इसलिए दोस्तों मैंने आपके लिए ये एक्सरसाइज इतनी ज़्यादा सिंप्लीफिकेशन में करी है ना, मतलब इतनी ज़्यादा इजी बनाई है कि आपको जब ये वीडियो पूरी ख़त्म होगी ना तो आप मास्टर बन जाएंगे इस एक्सरसाइज में। लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको ना क्या करना होगा, कुछ चीज़ें मैंने लिखी हैं आपके लिए, क्योंकि मुझे लगता है कि आपने शायद ही 11th में थोड़ी बहुत पढ़ाई की हो। अगर आपने बिल्कुल 11th में नहीं पढ़ाई करी है तो बस आप जो चीज़ें स्टार्टिंग में बता रहा हूँ ना आपको, ये चीज़ें थोड़ी सी नोट कर लीजिएगा मेरे साथ साथ, जिससे आपको 11th की कोई दिक्कत नहीं आए। ओके, बहुत ज़्यादा इजी चीज़ें हैं, बस आपको एक दो बार याद करनी पड़ेंगी, और याद भी नहीं करनी पड़ेंगी, आपको देखते ही ये याद हो जाएंगे। ओके, बस आपको क्या है, ये नोट जरूर करना है, ठीक है। तो नोट प्लीज़ कर लीजिएगा, क्योंकि मैंने ये माना है कि आपने 11th में कुछ भी नहीं पढ़ा है, आपको 11th का कुछ भी नहीं आता है, फिर भी आपको इस एक्सरसाइज में मास्टर बनना है। तो आपको दोस्तों ये चीज़ें ज़रूर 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 कॉपी में लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो प्लीज़ आप इसको ज़रूर कॉपी में लिखिएगा ताकि आपको ये एक्सरसाइज काफ़ी ईजी लगे।
अगर आप भी जीनियस बनना चाहते हैं तो दबाइए इस बटन को, दबाइए।
तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अब देखिए पहला मैंने क्या लिखा है, इक्वेशन ऑफ पैराबोला, है ना। अब इक्वेशन ऑफ पैराबोला में सिर्फ दो हैं, एक टाइप 1 और एक टाइप 2, ठीक है। टाइप 1 और टाइप 2 क्यों मैंने यूज़ करे हैं, देखिए आपकी एक्सरसाइज है ना इसमें 8.1 में, तो यहाँ जो ये चीज़ें हैं ना, ये y² बराबर x, y² बराबर 9x, अब ये चीज़ें इनका हमें एरिया फाइंड करना है। लेकिन इससे पहले हमें ये भी तो पता होना चाहिए भाई कि ये सब चीज़ें हैं क्या, है ना। तो देखिए सबसे पहले आप जल्दी से कॉपी उठाइए और जल्दी से ये लिखिए क्या कि इक्वेशन ऑफ पैराबोला सिर्फ दो तरह के होते हैं पैराबोला, एक होता है टाइप 1 टाइप का और एक होता है टाइप 2 टाइप का, है ना। और जब भी हमारे पास कोई भी ऐसी इक्वेशन आएगी दोस्तों, देखिएगा बहुत ईजी है, y square बराबर x, मतलब y का स्क्वायर हो रहा हो और x की पावर यहाँ पर कितनी है, 1 है ना, तो x की पावर 1 हो, तो आप समझ जाइएगा कि भाई ये पैराबोला है। क्या है ये? पैराबोला। वैसे ये 11th में आता है, लेकिन कोई टेंशन नहीं है ना, मैं आपके लिए बिल्कुल 11th का सब यहाँ पर सिंप्लीफाई कर दूंगा। तो जब भी y square बराबर x type का है तो आप क्या समझ जाएंगे, ये पैराबोला है। ओके, अब अगर y square बराबर x आए, y square बराबर 2x आए, y square बराबर 4x, y square बराबर 9x, ऐसा कोई भी आए, मतलब y square आए और x आए, भले यहाँ पर 1 हो, 2 हो, 4 हो, 9 हो या कोई और भी नंबर हो, आपको हमेशा y और x में यही ग्राफ बनाना है। y x आप जानते हैं ना, इसे हम कार्टेशियन प्लेन बोलते हैं, xy plane भी बोलते हैं ना। क्या बोलते हैं हम इसे? xy plane बोलते हैं, जिसमें x axis होती है और y axis, इसे हम x axis बोलते हैं दोस्तों, इसे हम y axis बोलते हैं ना। तो x axis आपको ऐसे बनानी है, y axis आपको ऐसे बनानी है। और अगर y के ऊपर स्क्वायर आए और x ऐसे ही हो पावर 1 में, y के ऊपर स्क्वायर हो और x पे क्या हो पावर 1, तो हमेशा आप इस तरह का पैराबोला बनाएंगे। बिल्कुल पैराबोला हमेशा ऐसा होना चाहिए, समझ गए ना। मतलब बिल्कुल रफ स्केच आपका हमेशा ऐसा होना चाहिए कि ये पैराबोला है y square बराबर x वालों का, समझ गए ना। तो y square बराबर x, y square बराबर 2x, y square बराबर 4x। और आप ये सोच रहे होंगे कि 2x, 4x, 9x ये तो अलग अलग हैं तो अलग अलग पैराबोला बनेंगे। नहीं दोस्तों, रफ स्केच बनाते हैं हम। क्या बनाते हैं? Rough sketch. तो इसे हम रफ फिगर कहते हैं, ठीक है ना। और रफ फिगर हमेशा ऐसा ही बनाएंगे आप, भले ही 2x का होगा तो भी यही बनेगा, 4x का होगा तब भी यही बनेगा, 9x का होगा तब भी यही बनेगा, समझ गए ना। तो दोस्तों y square वालों में हमेशा ग्राफ आपका ऐसा ही बनेगा, टाइप 1 पैराबोला, जिसे आप अभी कॉपी में नोट कर लीजिए, ठीक है। कोई बोले कि y square बराबर 20x है, ठीक है, भले ही कैसा भी नंबर है, अगर ये नंबर पॉजिटिव है, मतलब 1 2 3 4 5 20, ठीक है ना, तो आपको हमेशा ही ऐसा ग्राफ बनाना है दोस्तों, याद रखिएगा। ओके, तो ये होता है टाइप 1 वाला, जिसमें आपको कैसा मिलेगा, y के ऊपर स्क्वायर मिलेगा और x की पावर हमेशा कैसी मिलेगी, 1 मिलेगी। y पर स्क्वायर और x की पावर क्या होगी, हमेशा 1 होगी। तो आपको ऐसा पैराबोला बनाना है। अब आते हैं भाई टाइप 2 पर। टाइप 2 पर आपको x पर स्क्वायर मिलेगा और y पर पावर 1 मिलेगी। डिफरेंस समझ में आया? यहाँ y पर स्क्वायर है, x पर पावर 1 है, और यहाँ x पर स्क्वायर है और y पर पावर 1 है, समझ गए ना। तो y square बराबर x type का हो तब आप टाइप 1 पैराबोला बोलेंगे, और x square बराबर y type का हो तो इसे आप टाइप 2 पैराबोला बोलेंगे। ये दोनों चीज़ें पैराबोला होती है दोस्तों, ये फिगर पैराबोला को बोलते हैं हम। ओके, जैसे इसे हम सर्कल बोलते हैं ना, इसे हम लाइन बोलते हैं, ऐसे ही इसे हम पैराबोला बोलते हैं दोस्तों। टाइप 1 पैराबोला में y square बराबर x हो तो इधर की तरफ बनेगा पैराबोला हमेशा, किस तरफ, इधर की तरफ, x की तरफ, समझ गए ना, x axis की तरफ।
वाई स्क्वायर एक्स स्क्वायर बराबर वाई हो, एक्स स्क्वायर बराबर 2y हो, एक्स स्क्वायर बराबर 4y, x square बराबर 9y, मतलब x के ऊपर स्क्वायर हो या x के ऊपर पावर 2 हो और y की पावर बस 1 हो, आगे चाहे 1 2 3 4 10 कुछ भी आए दोस्तों, टाइप 2 पैराबोला होगा। जो कैसा होगा, जो बिल्कुल इसके 90 डिग्री में, मतलब ये ऐसा होता है, ये ऐसा होगा, ये x की तरफ होता है दोस्तों पैराबोला टाइप 1। पैराबोला टाइप 2 कैसा होगा, y की तरफ होगा, समझ गए ना, हमेशा y की तरफ। तो कैसा बना लेंगे आप, ऐसे करके xy बनाएंगे, x इधर y इधर, और अगर एक्स स्क्वायर बराबर कुछ भी होगा y type में तो हमेशा आप ऐसा पैराबोला बनाएंगे। ओके, और इसे हम रफ स्केच बोलते हैं। तो चाहे एक्स स्क्वायर बराबर 2y हो तो भी आप ऐसा बनाएंगे, एक्स स्क्वायर बराबर 4y हो तो भी आप इसे ऐसा बनाएंगे। ओके, I hope दोस्तों आपके दोनों चीज़ें क्लियर हो गई हैं और आपने अभी के अभी टाइप 1 टाइप 2 में ये एग्जाम्पल भी लिखे हो और दोनों पैराबोला अच्छे से बना लिए हो, क्योंकि आप मेरी बात मानेंगे तभी आप आगे की चीज़ों में मास्टर बनेंगे। ओके, तो एक्स स्क्वायर बराबर वाई, एक्स स्क्वायर बराबर 2y, x square बराबर 4y, difference समझ गए ना। वाई स्क्वायर वाले में ऐसा बनाना होगा एक्स की तरफ और वाई स्क्वायर वाले में, और एक्स स्क्वायर वाले में आपको वाई की तरफ बनाना होगा ऊपर की तरफ। ओके, तो एक्स स्क्वायर बराबर मैं बोलूँ 16y है तो भी पैराबोला कैसा आएगा, ऐसा आ जाएगा, समझ गए ना। एक्स स्क्वायर बराबर मैं बोलूँ 30y है तो भी पैराबोला कैसा बनाएंगे आप, ऐसा ही बनाएंगे, समझ गए दोस्तों। तो ये पैराबोला में बस आपको इतना ही जानकारी चाहिए, इससे ज़्यादा जानकारी की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। ओके, चलिए अब आते हैं एक दूसरी चीज़ पर। ये दूसरी चीज़ है, इसके बाद हम question स्टार्ट करेंगे बहुत बढ़िया से। देखिए दोस्तों, equation of line, equation of line में आपकी जो लाइंस हम यूज़ करेंगे, x बराबर 1, x बराबर 2, x बराबर 3। देखिए ये रही, जैसे यहाँ लिखा है ना लाइन x बराबर 1 और x बराबर 4, तो ये x बराबर 1 और x बराबर 4 दोस्तों ये लाइंस हैं, ठीक है। और ऐसी लाइंस कैसे बनेंगी, बहुत ईजी है। इसके भी दो टाइप होंगे, टाइप 1 टाइप 2। टाइप 1 में क्या होगा, x बराबर 1 है या x बराबर 2 है या x बराबर 4 है, मतलब x बराबर कुछ होगा। तो देखिए आपकी x axis यही होती है ना, ये x के ही तो पॉइंट होते हैं 1 2 3 4, हाँ या ना। तो x बराबर अगर 1 बोले दोस्तों, क्या बोले, x बराबर 1, तो आपको x बराबर 1 यही तो होता है। तो बस इसी जगह पर आपको एक स्ट्रेट लाइन बनानी है सीधी, ठीक है। ये मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है इसलिए लाइन टेढ़ी हो गई है, आपको बस सीधी एक लाइन बनानी है। और किस पॉइंट पे बनानी है, अगर 1 है x बराबर 1 तो 1 पे ही बनानी है। तो इस लाइन का नाम क्या हो जाएगा दोस्तों, x बराबर 1 हो जाएगा, समझ गए। X बराबर 2 कहता है अगर लाइन, तो x बराबर 2 का मतलब क्या है, आप x axis पर जाएंगे, 2 फाइंड करेंगे, ये रहा 2 भाई, और 2 पे बिल्कुल सीधी लाइन करेंगे, ठीक है। मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, आपकी ड्राइंग अच्छी होगी तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों। बस आपको एक लाइन देनी है, ठीक है। ये मैं आपको डार्क कर करके इसलिए समझा रहा हूँ ताकि आप समझ जाएं कि 2 पर लाइन देनी है, क्योंकि x बराबर क्या है दोस्तों, 2 है। ओके, X बराबर 4 पर अगर लाइन होगी दोस्तों तो क्या करेंगे आप, याद है ना, 4 पर जाएंगे, किस पर, x पर जाएंगे, x पर 4 ये रहा, और 4 पर आप कैसे लाइन दे देंगे, सीधे लाइन दे देंगे, ठीक है। ये लाइन तो काफ़ी अच्छी बनी है, सीधी लाइन। तो ये क्या है, x बराबर ये 2 की है क्योंकि 2 पर है, x बराबर ये कौन सी है, 4 की लाइन है। ओके दोस्तों, तो बताइए, और इससे पहले तो लिख लीजिए, अभी के अभी नोट करिए, नोट जरूर करना है। Equation of line type 1 कैसी होगी, अगर मैं पूछूं x बराबर 3 की लाइन कौन सी होगी, तो देखिए इधर जाएंगे, 3 पर फाइंड करेंगे, 3 ये रहा, इधर ही फाइंड करना है, x बराबर है तो x बराबर पे फाइंड करना है, x वाली लाइन पे x बराबर है तो x पर फाइंड करना है, तो x बराबर 3 पर कैसी हो जाएगी लाइन दोस्तों, सीधी हो जाएगी। ओके, तो ये x बराबर 1 की लाइन है, ये x बराबर 2 की, ये x बराबर 3 की, x बराबर 4 की। X बराबर 10 की पूछेगा तो आगे जाएंगे, एक लाइन बना देंगे। ओके, तो x Y graph पे ये वाई एक्सेस होती है इधर, ये एक्स एक्सेस, x बराबर 1 2 4 5 इन सब की लाइन है, सीधी सीधी आ जाएंगी एक्स एक्सेस पर। ओके दोस्तों, तो ये टाइप 1 की लाइन आपकी पूरी हो गई। टाइप 2 की लाइन देखते हैं भाई, टाइप 2 की लाइन कैसी होती है दोस्तों। पहले था x बराबर 1 2 3 है ना, लेकिन इस बार कैसा है, y बराबर 1, y बराबर 2, y बराबर 3, y बराबर 4। तो आप समझ गए होंगे, आप जीनियस बच्चे हैं कि y पर जाएंगे हम, किस पर, y पर, इस बार x पर नहीं जाएंगे क्योंकि y बराबर लाइन है। तो दोस्तों y बराबर 1 आपका यही तो है, y पर 1 इसी को तो बोलते हैं। तो इस पर एक स्ट्रेट लाइन दे देंगे ऐसे करके, तो ये दोस्तों कौन सी लाइन हो जाएगी, ये हो जाएगी आपकी y बराबर 1 की लाइन। समझ गए ना। अब पूछ रहा है भाई y बराबर 2 की लाइन कौन सी होगी, तो y बराबर 2 की लाइन ये हो जाएगी, क्योंकि y पर जाएंगे 2 देखेंगे, ये रहा 2, तो ये क्या हो जाएगी आपकी y बराबर 2 की लाइन हो जाएगी। बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि ये सोचते हैं y बराबर 2 है, ठीक है ना। एक्चुअल में दोस्तों y बराबर 1 इतना दे रखा है तो समझ जाइए ये क्या है आपकी लाइन है, क्या है ये लाइन। Y बराबर 2 है, ये भी क्या है आपकी लाइन है, ये रही लाइन। Y बराबर 3 कैसे बनाएंगे आप, समझ गए ना कि y ये रहा, ये एक्सेस कौन सी है, y access, इस पर 3 कहाँ है, ये रहा y, और 3 से एक सीधी लाइन बना दीजिए, ये आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, ये y बराबर 3 की लाइन आ जाएगी। y बराबर 4 कहाँ है, ये रहा, y बराबर 4 y axis पर इसे बोलते हैं, और इस पर एक स्ट्रेट लाइन बना देंगे। ओके दोस्तों, तो y बराबर 5 पर भी ऐसे बना देंगे, y बराबर 6 पर ऊपर बना देंगे। तो दोनों में डिफरेंस समझ में आया। टाइप 1 में आपको x बराबर कुछ भी दे रखा हो तो x पर लाइन बनानी है, टाइप 2 में आपको y बराबर कुछ भी दे रखा हो तो y axis पर सीधे पॉइंट ढूंढना है और इस पर लाइन बना देनी है। ओके, तो दोस्तों बस इतना सा कंसेप्ट है, आपको 11th का इतना सा आना चाहिए, हम आराम से question स्टार्ट कर सकते हैं अब। तो देखिए दोस्तों, अब question नंबर 1 पढ़ते हैं, ठीक है। question नंबर 1 क्या है आपका, Find the area of the region bounded by the curve y square बराबर x। Okay, मतलब क्या है ये? पैराबोला। समझ गए होंगे ना आप कि y square बराबर x क्या है, parabola. And the line x बराबर 1, x बराबर 4 and the x axis in the first quadrant. Okay, question पढ़ लिया, हमें एक्चुअल में फाइंड क्या करना है, आपको बस ये चीज़ देखनी है। मेन चीज़ क्या है कि हमको एरिया फाइंड करना है। ओके, तो मैं आपको एक question बहुत आराम से समझाऊंगा और उस question पे आपको पूरा ध्यान देना है अपना, क्योंकि ये क्वेश्चंस दोस्तों 6 मार्क्स में आते हैं। मैं आपको पहले ही बता दूं कितने मार्क्स में, 6 मार्क्स में गारंटी से आते हैं, मतलब 100% question आएगा ही आएगा। ठीक है, तो इसे अच्छे से एक question आप समझेंगे, आगे के नेक्स्ट question आप <coughs> बहुत आराम से कर लेंगे। ठीक है, तो बस एक question आप बहुत अच्छे से समझिएगा, मैं बहुत प्यार से समझाऊंगा आपको धीरे धीरे। देखिए सबसे पहले तो देखिए question लिख लेते हैं। हमें क्या फाइंड करना है दोस्तों, एरिया। जब भी question आएगा एरिया का, सबसे पहले आप लिख लीजिए आपको कर्व कौन कौन से दे रखे हैं। मतलब कर्व मतलब वाई स्क्वायर बराबर आपको क्या दे रखा है, एक्स दे रखा है। ठीक है, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या दे रखी है आपको, एक्स बराबर क्या दे रखी है, एक लाइन दे रखी है एक्स बराबर 1, और उसके अलावा क्या दे रखा है आपको, एक्स बराबर क्या दे रखा है दोस्तों, 4 दे रखा है। ठीक है ना, और एक चीज़ और बोल रहा है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट बोल रहा है ना, क्या बोल रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट, तो इसको भी आप लिख लीजिए, ये मैं आपको अभी समझा देता हूँ। अब देखिए वाई स्क्वायर बराबर एक्स आपका क्या है दोस्तों, पैराबोला। अभी अभी समझाया है ना, क्या है ये चीज़, पैराबोला। नहीं याद है तो देखिए अभी जस्ट अभी समझाया है कि वाई स्क्वायर बराबर एक्स टाइप का हो तो पैराबोला बनेगा। ठीक है, तो वाई स्क्वायर बराबर एक्स पैराबोला बनाएंगे और एक्स बराबर जो 1 2 3 है वो क्या है, लाइन्स हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्या बनाते हैं, इसका फिगर बनाते हैं, क्योंकि सबसे पहले हमें यहाँ फिगर बनाना पड़ेगा। तो देखिए ऐसे लाइन बनाई है वाई एक्सिस, ऐसे बनाई एक्स एक्सिस, और सबसे पहले हम ड्रॉ करेंगे वाई स्क्वायर बराबर एक्स का पैराबोला। तो वाई स्क्वायर बराबर एक्स कैसा पैराबोला बनेगा दोस्तों, देखिए ऐसा, हाँ या ना, अभी अभी जस्ट अभी अभी समझाया है ना, समझ आ रहा होगा कि वाई स्क्वायर बराबर एक्स का पैराबोला बस आपको ऐसे करके बनाना है, यहाँ से टच हो रहा हो ये, और इधर की तरफ बनाएंगे, किस तरफ, एक्स एक्सिस की तरफ बनाएंगे। ओके दोस्तों, दूसरा काम, अब x बराबर 1 क्या है दोस्तों, ये लाइन है, ये क्या है, लाइन। अब x बराबर 1 है तो यहाँ पर आप 1 2 3 4 ऐसे करके पॉइंट लिख लीजिए। ठीक है, अब x बराबर 1 पर लाइन बनानी है तो जस्ट अभी अभी समझाइए कि x बराबर 1 की लाइन आपकी कैसी आएगी, बिल्कुल ऐसी आ जाएगी। समझ गए ना दोस्तों। ठीक है, अब x बराबर 4 की लाइन बना दीजिए। देखिए ये लाइन पूरी करें चाहे इतनी, कोई बात नहीं, एक ही बात होगी। ठीक है, अब x बराबर 4 की लाइन कौन सी होगी दोस्तों, चलिए इसे पूरी बना लीजिए, कोई फ़र्क तो पड़ने नहीं वाला। x बराबर 4 की लाइन क्या होगी, जल्दी से जाइए, ये 1 था, ऐसे ही x पर 4 ढूंढेंगे, ये रहा 4, और इस 4 पर आप क्या बना देंगे, एक सीधी लाइन बना देंगे। समझ गए ना।
तो ये क्या हो जाएगी, आप यहाँ लिख भी लीजिए, x बराबर 1 की लाइन है, ये कौन सी लाइन है, x बराबर 4 की लाइन है, और ये पैराबोला कौन सा है दोस्तों, y square बराबर x का है। समझ गए ना, ये पैराबोला की इक्वेशन, ये लाइन की इक्वेशन, ये भी लाइन की इक्वेशन। ओके, और फर्स्ट क्वाड्रेंट का क्या मतलब है दोस्तों, देखिए एक्स वाई प्लेन में चार क्वाड्रेंट होते हैं, ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट हम इसे बोलेंगे, ठीक है ना। तो अब देखिए पैराबोला ये रहा, लाइन आपकी ये रही, ठीक है, ये रही और ये रही, यही तो लाइन्स है आपकी। और फर्स्ट क्वाड्रेंट दोस्तों मतलब इतना, सिर्फ और सिर्फ आपको ये वाला दोस्तों एरिया फाइंड करना है, समझ गए ना। ये वाला जो एरिया है ना पूरा, ये वाला एरिया फाइंड करना है आपको। ओके, ये जो पूरा मैं यहाँ ऐसे हल्का हल्का स्केच कर रहा हूँ ना, इस वाले एरिया को आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब एरिया फाइंड कैसे होता है, बहुत आसान है दोस्तों, इतना आसान है कि कुछ कहने की नहीं। कैसे एरिया फाइंड करना है, देखिए आपको, देखिए एक चीज़ बताऊंगा बस मैं आपको एक छोटी सी लाइन बनानी है यहाँ पर, ऐसी दो लाइन बनानी है छोटी सी, ठीक है ना। क्या बनानी है दोस्तों, दो छोटी सी लाइन बनानी है, काफ़ी छोटी लाइन है। ये दो पतली सी लाइनें बना ली हमने, ये वाली, ये दिख रहा है ना जो मैं अभी डार्क कर रहा हूँ, ये दो लाइन है। ओके, अब इस छोटे से को दोस्तों, क्योंकि ये x की तरफ है तो ये छोटी सी जो डिस्टेंस है ना, ये वाली, ये वाली, ये समझ रहे हैं ना, ये वाली जो डिस्टेंस है, ये वाली, इन दोनों के बीच में इस छोटी सी डिस्टेंस को आप बोलेंगे ये कितनी है, dx है, क्योंकि x की तरफ छोटी सी चीज़ को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, dx। तो ये क्या हो जाएगी छोटी सी लाइन, ये बहुत छोटा सा जो लाइन है ये क्या है आपका, dx है, है ना। और ये दोस्तों ये जो बड़ी वाली लाइन है, ये वाली लाइन, ये इसको आप क्या बोलेंगे, y बोलेंगे, ठीक है ना। हर question में आपको यही करना है, एक छोटी सी स्ट्रिप बनानी है, इसको y बोलेंगे और इसको छोटी वाली को क्या बोलेंगे, dx। देखिए मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, बहुत छोटी सी चीज़ है। कैसे, ये देखिए ये वाला एक फिगर दिख रहा है आपको, ये इसने एक छोटी सी, ये हमें एरिया फाइंड करना है, ये एक छोटी सी इसने लाइन बनाई है ये हल्के कलर में, इसको आप क्या बोलेंगे, y बोलेंगे, और ये छोटी वाली को, इस वाली को आप क्या बोलेंगे दोस्तों, dx बोलेंगे। समझ गए ना कितना इजी है, इसको y बोलना है, इसको dx बोलना है, बस, ठीक है। अब दोस्तों आपको ये कुछ रेक्टेंगल जैसा लग रहा है ना, ठीक है, कैसा लग रहा है ये, कुछ रेक्टेंगल जैसा, समझ लीजिए। ये थोड़ा थोड़ा कैसा लग रहा है, रेक्टेंगल जैसा लग रहा है ना ये वाला, इसे मैं डार्क कर दे रहा हूँ पूरा। क्या है ये, एक रेक्टेंगल ही तो है, छोटा सा रेक्टेंगल है ना। और रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है दोस्तों, देखिए अब यहाँ हम बिल्कुल जल्दी से कर देते हैं कि एरिया बराबर आपका क्या हो जाएगा। देखिए एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपको बता दूं मैं, एरिया ऑफ अगर रेक्टेंगल होता है दोस्तों, रेक्टेंगल ऐसा होता है, लेंथ होती है, ब्रेड्थ होती है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपने बचपन में याद करा होगा, लेंथ इंटू क्या होता है, ब्रेड्थ होता है, है ना। तो आपकी लेंथ क्या हो गई, मान लेते हैं y है, और ब्रेड्थ क्या है दोस्तों आपको, ये dx है, ठीक है ना। ये देखिए ये छोटा सा पार्ट है ना ये वाला, ये क्या है आपका dx, और ये क्या है दोस्तों आपका y। तो इस रेक्टेंगल का एरिया क्या हो जाएगा, इस वाले का लेंथ इंटू ब्रेड्थ हो जाएगा, ठीक है। तो एरिया बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों आपको, छोटा सा लेंथ इंटू क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई ब्रेड्थ।
ओके, अब हम इसमें बहुत प्यार से integration करेंगे, बहुत प्यार से निकालेंगे आराम से। बस आप ये समझ लीजिए कि आपको हर question में एक छोटी सी स्टेप माननी है। जैसे इस question में स्टेप मानी इसने, इसे y माना, इसे dx माना। ऐसे ही और भी question देख लीजिए आप। ये वाला question देखिए, ये वाला, ये ना ये एग्जाम्पल है कौन सा, सेकंड वाला। इसमें भी देखिए इसे y माना, इसे क्या माना, dx माना। तो हर question में आपको क्या करना है, y मानना है, dx मानना है। ओके, अब इतना करने के बाद दोस्तों क्या करना होगा, बस छोटा सा काम है लास्ट, कि y dx के बाद आपको इधर की तरफ दोस्तों एक लिमिट ऐसा integration का साइन लगाना है। एक integration का क्या लगाएंगे, साइन लगाएंगे, ठीक है। क्या लगा दिया, integration का साइन। अब आपको देखना है अगर यहाँ dx है दोस्तों, क्या है dx, तो आपकी x की लिमिट क्या है, मतलब x कहाँ से कहाँ तक पहुँच रहा है। x देखिए आप यहाँ से अगर देखेंगे तो x 1 से 4 तक पहुँच रहा है, x 1 से 4 तक पहुँच रहा है, ठीक है ना। x कहाँ से कहाँ तक पहुँच रहा है आपका, 1 से 4 तक। तो दोस्तों जहाँ से भी dx है तो किसकी लिमिट देखनी है हमें, हमें x की लिमिट देखनी है। किसकी, x की लिमिट देखनी होगी या x की लिमिट लगानी होगी, समझ रहे हैं ना। तो x की लिमिट dx है तो x की लिमिट क्या है हमारी, 1 से 4 तक ही तो है। अगर यहाँ x बराबर 5 होता तो हम 5 तक जाते, x बराबर 6 होता तो हम x बराबर 1 से 6 तक जाते, लेकिन अभी कहाँ तक है, x बराबर 1 से x बराबर 4 तक। तो दोस्तों नीचे इसे लोअर लिमिट पे आप x बराबर 1 पुट करेंगे सिंपल, और अपर लिमिट पे आप क्या पुट करेंगे, जो आपकी बाद की लिमिट है। कौन सी आपकी बाद की लिमिट, 4 है। तो ये कहाँ से हो जाएगी, 1 से 4 तक हो जाएगी लिमिट, समझ गए ना। और ऐसा क्यों किया है, अगर आप एक सेकंड समझना चाहते हैं तो दोस्तों ये एक जो रेक्टेंगल है, ऐसे एक नहीं ऐसे काफ़ी रेक्टेंगल होंगे। देखिए एक ये वाला भी रेक्टेंगल, एक इधर बनाएंगे, एक ये वाला भी रेक्टेंगल। तो ये सब छोटे छोटे रेक्टेंगल को हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, ऐड कर रहे हैं। एक इधर बनाएंगे, ये रहा रेक्टेंगल, ये रहा रेक्टेंगल, और इन सब का अगर मैं रेक्टेंगल्स का ऐड करता जाऊँ करता जाऊँ तो मुझे ये पूरा एरिया मिल जाएगा ना दोस्तों, हाँ या ना बताइए। छोटे छोटे रेक्टेंगल, तो आपका एक्स कहाँ से आ रहा है, यहीं से तो स्टार्ट हो रहा है 1 से, और कहाँ तक जा रहा है, 4 तक। समझ गए ना कि लिमिट कैसे लगाते हैं, कि आपका x 1 से 4 तक है तो आप 1 से लिमिट 4 तक लगा देंगे, सिंपल। दोस्तों इतना समझ लिया तो समझ लीजिए आपको ये एरिया रिलेटेड टू सर्कल या application of integral काफ़ी हद तक समझ में आ चुका है। ओके, अब तो बहुत ईजी है। देखिए एरिया बराबर क्या है आपका 1 से 4 तक, 1 से 4 तक y dx है ना। और y dx क्यों है, क्योंकि ये एक रेक्टेंगल बन रहा है। रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड, तो y into dx। अब बस एक लास्ट काम आपको ये करना होगा कि आपको y की वैल्यू लगानी होगी। क्या लगानी होगी दोस्तों, y की वैल्यू, ठीक है। और y की वैल्यू आपको कहाँ से मिलेगी, y की वैल्यू आपको यहाँ से मिलेगी। देखिए यहीं पर ही तो है ये y की वैल्यू।
तो यहाँ से क्या आप दोस्तों y की वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल। देखिए y square बराबर आपका अगर x दे रखा है, क्या दे रखा है, y square बराबर x। तो दोस्तों अगर मैं इधर दोनों तरफ रूट कर दूं तो इधर तो y बचेगा ना। या आपको पता है कि ये स्क्वायर हटाते हैं तो सामने क्या लग जाता है, अंडर रूट लग जाता है। तो सामने अंडर रूट लग जाएगा और क्या आ जाएगा, y बराबर रूट x दोस्तों। तो हमें क्या करना था, y की वैल्यू फाइंड करनी थी। तो y की वैल्यू यहाँ से क्या आ गई, y बराबर स्क्वायर हटाएंगे तो रूट लग जाएगा, तो y बराबर कितना आ गया, रूट x आ गया। ओके, तो बस आपको इस y को चेंज करना है x में। तो y की वैल्यू क्या है x में, रूट x है। तो सिंपल इस y की जगह हम यहाँ लगा देते हैं दोस्तों रूट x लगा देते हैं, ठीक है ना। क्या लगा दिया, रूट x, और क्या लगा दिया इधर, dx लगा दिया। बस दोस्तों अब आपका ये कन्वर्ट हो गया integration में, integration में बदल गया ना। तो अब इसका आपको integration करना है, जो भी आएगा वो आपका answer हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से करते हैं। तो एरिया बराबर क्या हो जाएगा, देखिए 1 से 4 तक। अब रूट एक्स को दोस्तों ये तो बच्चों को भी पता है ना कि रूट एक्स को हम x की पावर 1/2 भी लिख सकते हैं, हाँ या ना। x की पावर क्या लिख सकते हैं, 1/2। तो यहाँ x की जगह क्या आ जाएगा, x की पावर आ जाएगी 1/2 और dx आ जाएगा। ऐसा क्यों किया, ताकि हम इसका integration कर सकें, है ना। अब x की पावर 1/2 का दोस्तों integration हम करेंगे किस फॉर्मूले से, x की पावर n dx वाले से। x की पावर n का क्या होता है, x की power n plus 1 upon n plus 1। ये integration में हमने पढ़ा है ना। x की पावर n का क्या होता है, n plus 1 upon n plus 1। तो जल्दी से इसका integration कर दीजिए। तो n क्या है हमारा 1/2, तो इसका integration क्या हो जाएगा, x की पावर 1/2 प्लस 1 डिवाइड में आएगा 1/2 प्लस 1। ओके, तो x की पावर क्या होगा, 1/2 प्लस 1, 1/2 प्लस 1। और integration करने के बाद दोस्तों ये वाला साइन, ये साइन और ये dx दोनों चीज़ें हम हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं, इसको भी। और यहाँ एक डब्बा बनाते हैं ब्रैकेट, और ब्रैकेट के ऊपर लगाते हैं दोस्तों अपर लिमिट और नीचे लगाते हैं हम लोअर लिमिट। ओके, तो समझ आ गया होगा आपको, बहुत ईजी था, कैसे करना था समझ आ गई ना सारी कहानी कि पहले तो ये बना लो पैराबोला, लाइनें बना लो, एक रेक्टेंगल बना लो, रेक्टेंगल का एरिया लिख दो छोटा सा, उसके बाद लिमिट लगा दो integration की 1 से लेकर 4 तक, जहाँ से भी आपको लिमिट दे रखी होगी, और फिर सिंपल y की वैल्यू फाइंड करनी है लास्ट में, और फिर integration कर देना है सिंपली x में। तो देखिए अब इतना कर लिया, अब क्या हो जाएगा, देखिए इसे solve करिए तो ये हो जाएगा x की पावर 3/2। देखिए 2 इधर जाएगा, एलसीएम लेंगे तो 2 2 इंटू 1 2 प्लस 1 कितना हो गया 3/2। ऐसे ही नीचे भी 2 इंटू 1 2 प्लस 1 कितना आ जाएगा दोस्तों 3/2 आ जाएगा, ठीक है ना। और अभी लिमिट पुट करेंगे, देखिए इधर 4 और 1 ही रहने दीजिए, देखिए इसे और थोड़ा सा solve कर देते हैं क्या कि ये 2 कहाँ चला जाएगा दोस्तों, ये 2 आपका चला जाएगा ऊपर, कहाँ चला जाएगा 2 ऊपर, तो ये क्या हो जाएगा, ये 2 और नीचे क्या रहेगा आपका 3, x की पावर क्या आएगी 3/2 और ये क्या आ जाएगा दोस्तों 4 और ये हो जाएगा 1, है ना। अब देखिए दोस्तों 2/3 एक कांस्टेंट है तो इसको हम बाहर कर सकते हैं ब्रैकेट से। क्या कर सकते हैं, इस पूरे को हम बाहर कर सकते हैं ब्रैकेट से, तो इसको आप बाहर कर दीजिए क्योंकि 2/3 एक नंबर है ना, तो इसको हम क्या कर दे रहे हैं ब्रैकेट से बाहर। तो अब आपके पास क्या बचा, x की पावर 3/2 और ऊपर क्या बची लिमिट 4, नीचे क्या बची 1, ठीक है। अब जल्दी से इसको पुट कर लीजिए लिमिट को, तो देखिए यहाँ कितना है ये 2/3 ये वाली चीज़। और देखिए दोस्तों सबसे पहले क्या पुट करते हैं हम अपर लिमिट, तो x की जगह पर अपर लिमिट पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये 2 की पावर सॉरी 4 की पावर x क्या है आपका 4 है ना, 4, तो 4 की x की जगह 4 की पावर क्या आएगी 3/2 आ जाएगी। 4 की पावर कितनी आएगी दोस्तों 3/2। तो ये क्या हो गई आपकी अपर लिमिट पुट हो गई। फिर माइनस का साइन लगाएंगे और 1 पुट कर देंगे, क्या पुट करेंगे लोअर लिमिट, तो लोअर लिमिट पुट करिए, 1 की पावर कितनी हो जाएगी दोस्तों 3/2 हो जाएगी। समझ गए ना कितना आसान है ये, सिर्फ अपर लिमिट पुट करी माइनस लोअर लिमिट पुट करी, ऐसे ही तो करते हैं, ठीक है। चलिए आगे मैं इस आगे पेज पे करता हूँ। तो क्या है दोस्तों हमारे पास 2/3 और 4 की पावर कितनी है 3/2 और माइनस 1 की पावर कितनी है दोस्तों 3/2, ठीक है ना। देखिए दोस्तों अब 2/3, देखिए अब ये पावर से काफ़ी बच्चे डरते हैं कि 4 की पावर 3/2 कैसे फाइंड करेंगे। देखिए बहुत आसान है, 4 को दोस्तों क्या आप 2 का स्क्वायर लिख सकते हैं, क्या 4 को इस नंबर को आप 2 का स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल। तो 2 का क्या लिख दिया हमने स्क्वायर लिख दिया है ना। अब ये 4 की जगह भी तो लिखा है 2 का स्क्वायर और इसकी अब पावर कितनी हो जाएगी 3/2। कुछ भी नया नहीं किया, 4 को क्या लिखा है बस 2 का स्क्वायर पावर 3/2। पावर अगर अपॉन में या फ्रैक्शन में हो ना तो हम इसको ऐसे ही solve करते हैं थोड़ा ट्रिक लगा के ना। और माइनस ये क्या है दोस्तों, ये क्या है 1 की पावर 3/2, ठीक है, इसको ऐसे ही लिखिए। देखिए अब 2/3 दोस्तों, देखिए इसे देखिए दोस्तों अगर पावर के ऊपर पावर हो, 2 की पावर 2 है और इसके ऊपर पावर कितनी है 3/2, तो पावर मल्टीप्लाई हो जाती है। मतलब अगर ऐसा है 2 की पावर मान लो 2 है और इसके ऊपर पावर है मान लो 4, तो इसे हम दोस्तों 2 की पावर 2 मल्टीप्लाई 4 कर देंगे, मतलब 2 की पावर 8 बोलते हैं इसे हम, समझ गए ना। मतलब पावर के ऊपर पावर हो तो पावर क्या हो जाएंगे मल्टीप्लाई, तो कितना हो जाएगा इधर, ये दोनों आपस में मल्टीप्लाई होंगे ऐसे करके। तो देखिए अगर 2 इंटू 3/2 मल्टीप्लाई करें तो 2 से 2 कैंसिल नहीं हो जाएगा, बताइए। 2 इंटू 3/2 पावर मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 से 2 कैंसिल ही तो हो जाएगा। तो ये कितना बचेगा आपका, अब 2 की पावर कितनी बची है, 2 की पावर बची है आपकी सिर्फ 3 बची। समझ गए ना solve करना बहुत आसान है ना। 4 को 2 का स्क्वायर लिखा, फिर पावर इंटू करी तो 2 की पावर 3 बची, और माइनस 1 की पावर क्या है यहाँ 3/2 ही रहने दीजिए, अभी समझ जाएंगे आप।
देखिए दोस्तों 2/3 आया। अब 2 की पावर 3 कितना होता है, 2 को 3 बार इंटू करना होता है, 2 इंटू 2 इंटू 2, 2 2 जा 4 2 जा 8, तो यहाँ क्या आ जाएगा 8 आ जाएगा माइनस। देखिए दोस्तों ये मैंने चीज़ बहुत बार समझाई है, 1 की पावर चाहे कितनी भी हो, 1 की पावर 1 हो तो भी 1 होता है, 1 की पावर 2 हो तो भी 1 होता है, 1 की पावर 3 हो 1 होता है, 1 की पावर 1/2 हो फ्रैक्शन में भी हो तो भी 1 होता है, 1 की पावर 3/2 हो 1 होता है। मतलब 1 की पावर यहाँ कुछ भी लिख दूँ मैं, 1 की पावर कुछ भी हो तो answer 1 ही रहेगा। तो 1 की पावर 3/2 भी कितना होगा दोस्तों, 1 ही होगा। तो इसकी जगह क्या आ गया आपका 1 आ गया। ओके, अब इसे जल्दी से देखिए 2/3 ये रहा और 8 माइनस 1 कितना होगा 7, और 7 2 जा 14/3, ठीक है ना। अब क्योंकि ये दोस्तों एरिया है तो आपको लास्ट में बस ये लिखना होगा स्क्वायर यूनिट, ठीक है। तो आपका दोस्तों एरिया कितना आ गया 14/3 स्क्वायर यूनिट। I hope दोस्तों आपको ये समझ में आ गया हो बिल्कुल क्लियर, ठीक है। बस ये तो कैलकुलेशन थी, जो मेन कंसेप्ट था वो यहीं पर था कि पहले आप पैराबोला बनाइए, दोनों लाइंस बनाइए और इसके बाद एरिया बराबर इसे आप y मानेंगे। देखिए यहाँ पर तो ज़्यादा गंदा हो गया, इसे आप y मानेंगे, एक स्ट्रिप बना लीजिए। स्ट्रिप कैसे बना लीजिए दिखाया था ना काफ़ी, एक स्ट्रिप बनाइए जिसमें y लिखिए और इसको नीचे dx लिखिए, ठीक है। क्योंकि ये y इसलिए लिखा क्योंकि ये y axis की तरफ है, तो इसे हमने क्या बोला y, और इसे हमने क्या बोला दोस्तों dx छोटे से पार्ट को। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपको बताया y dx होता है सिंपल, और बस लिमिट पुट करनी है 1 से लेकर जहाँ तक भी दे रखी है, 4 तक दे रखी है तो 4 तक, और फिर लास्ट में आपको y की जगह पर जो वैल्यू है x के टर्म्स में मतलब √x, इसको पुट करना है, फिर चुपचाप से आराम से integration करके आपका answer आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो I hope दोस्तों ये question आपको क्लियर हुआ हो। चलिए अब नेक्स्ट question करते हैं, सेम टू सेम बिल्कुल ऐसा ही करना होगा और आप भी संग संग ट्राई करिएगा। देखिए नेक्स्ट question लिखिए क्या है, find the area of the region bounded by y square बराबर 9x, ठीक है। पैराबोला है ना ये, x बराबर 2, x बराबर 4 and the x axis in the first quadrant, ठीक है भाई। चलिए लिख लेते हैं इसे भी जल्दी से। क्या है आपका सेकंड वाला, वाई स्क्वायर बराबर आपको क्या दे रखा है दोस्तों 9x दे रखा है। वाई स्क्वायर बराबर कितना है 9x। Line कितनी है आपकी, x बराबर क्या है आपकी 2 है, ठीक है। दूसरी लाइन कितनी है, x बराबर कितना है 4 है, और क्या दे रखा है फर्स्ट क्वाड्रेंट में दे रखा है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट आप समझ ही जाएंगे अभी, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि वाई स्क्वायर बराबर 9x दोस्तों क्या होता है, अच्छे से समझाया क्या है ये पैराबोला। दूसरा वाई एक्स बराबर 2 क्या है दोस्तों लाइन, एक्स बराबर 4 क्या है दोस्तों लाइन, ठीक है ना। तो चलिए एक पहले रफ स्केच बनाते हैं इसका।
ये बना दी हमने एक्स एक्सिस, ये बना दी हमने वाई एक्सिस, ठीक है। अब वाई स्क्वायर बराबर 9x कैसे बनाएंगे आप, वाई स्क्वायर वाला हो दोस्तों और x की पावर 1 हो, पैराबोला होगा कौन सा, टाइप 1 का। अगर भूल गए हो तो फिर से दिखा देता हूँ, आपके पास भी लिखा होना चाहिए। वाई स्क्वायर बराबर x हो, वाई स्क्वायर बराबर 2x हो, 4x हो, 9x हो, ये टाइप 1 का पैराबोला है, आपको हमेशा ऐसा ही बनाना है, ठीक है ना। तो चलिए जल्दी से बना दीजिए। तो आपका पैराबोला अगेन कैसा हो जाएगा दोस्तों, ऐसा ही हो जाएगा, ठीक है ना। और इसे आप यहाँ लिख दीजिए कि ये वाई स्क्वायर बराबर कैसा पैराबोला है, 9x का। अब दोस्तों क्या है हमारी x बराबर 2 लाइन, तो x बराबर 2 लाइन कहाँ आएगी, देखिए पहले यहाँ बना देते हैं 1 2 3 4, ऐसे पॉइंट बना दिए। अब कहाँ है आपका x बराबर 2, देखिए x पे जाइए 2 ढूंढिए, तो x बराबर 2 यही तो है। और जैसे समझाया था कि लाइन बना दीजिए, ऐसे करके हमने क्या बना दी, एक लाइन बना दी, ठीक है। अब x बराबर 4 पर लाइन बनानी है तो 4 का है x आपका, ये रहा 4, x पर ही 4 देखना है, और यहाँ भी क्या बनानी है, लाइन बना दी है, ठीक है ना। और दोस्तों ये क्या कह रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में वो पैराबोला, देखिए पैराबोला ये रहा, लाइन आपकी ये रही, और फर्स्ट क्वाड्रेंट आपका यही है ना, ऊपर वाला, नीचे वाला तो नहीं है ना, यही तो होता है फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये वाला, इसी को तो बोलते हैं। तो इसमें एरिया कौन सा होगा आपका, ये वाला, समझ रहे हैं ना, ये समझ गए ना, इसके बीच में जो हल्का हल्का ड्रॉ कर रहा हूँ यही वाला। दोस्तों इसमें एक चीज़ रह गई है, बहुत छोटी सी है, एंड the x axis, क्या बोलता है ये, एक्स एक्सिस। तो आपकी एक्स एक्सिस यही तो होती है, तो मतलब ये देखिए अब चारों के बीच में ही तो एरिया फंस गया, ये वाली लाइन x बराबर 2, x बराबर 4, पैराबोला की ये रही, और एक्स एक्सिस ऐसा बोलते हैं हम, ठीक है ना। तो एक्स एक्सिस का मतलब यहाँ पर यह है कि ये वाली लाइन, तो हमें यही वाला तो एरिया फाइंड करना है, है ना। अब इसका एरिया कैसे फाइंड करते हैं हम, एक छोटी सी स्ट्रिप बनाते हैं ऐसे करके, छोटी सी स्ट्रिप बना ली हमने, ठीक है। इस स्ट्रिप को हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं वाई, और इस छोटे से पार्ट को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, dx बोलते हैं, है ना। तो ये छोटी सी स्ट्रिप आपकी यही आ जाएगी ना, देखिए इसे क्या बोलेंगे आप, y बोलेंगे, और इस छोटे से को क्या बोलेंगे आप, dx। और ये कैसी दिख रही है दोस्तों, ये रेक्टेंगल जैसी दिख रही है, हाँ या ना, बिल्कुल सेम टू सेम है ना जैसे पहले किया था। ये क्या है y, ये क्या है dx, और ये रेक्टेंगल जैसी है ना स्ट्रिप। तो इसका एरिया क्या हो जाएगा दोस्तों, एरिया बराबर क्या हो जाएगा आपका, y into D x, एक स्ट्रिप का, है ना। अब पूरा एरिया आपको फाइंड करना है तो ऐसी कितनी ढेर सारी स्ट्रिप होनी चाहिए ना, ढेर सारी मतलब x बराबर 2 से स्टार्ट होनी चाहिए स्ट्रिप, 4 तक होनी चाहिए, तो ऐसी ढेर सारी स्ट्रिप होनी चाहिए ना। तो सबका एरिया, पूरे एरिया का फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, integration. और integration कहाँ से करना है दोस्तों, 2 से स्टार्ट हो रहा है ना, यहाँ पर पहले 1 से हुआ था लेकिन इस बार हमें 2 से मिला है, तो इस हमें 2 से कहाँ तक जाना है, 4 तक। तो कहाँ से स्टार्ट है, 2 से, तो लोअर लिमिट आपकी क्या हो जाएगी, 2। कहाँ तक जाना है, 4 तक, तो अपर लिमिट क्या हो जाएगी दोस्तों आपकी, 4। बिल्कुल सही, समझ गए ना। तो पूरा एरिया फाइंड करना है तो आपको ये सारी स्ट्रिप क्या करनी होंगी, ऐड करनी होंगी। और सारी स्ट्रिप ऐड करने का मतलब होता है integration करना है। integration का मतलब होता है सब स्ट्रिप को ऐड कर दो या सम कर दो, ठीक है। तो y dx आ गया आपका एक स्ट्रिप का, और integration कर दिया तो आपकी सारी स्ट्रिप आ जाएंगी। ओके, चलिए अब जल्दी से, अब लास्ट दोस्तों आपका काम क्या होता है, लास्ट आपका काम होता है कि इस y को वैल्यू निकालिए। Y की वैल्यू क्या होगी, y की वैल्यू आपको मिलेगी यहाँ से, हाँ या ना, y की वैल्यू यहीं से तो मिलती है। तो y square बराबर 9x से अगर दोस्तों आप वैल्यू देखेंगे तो y square बराबर क्या है, 9x है ना। तो इसको स्क्वायर को आप हटाएंगे इधर से तो इधर क्या आ जाएगा, रूट आ जाएगा। तो y बराबर क्या आ जाएगा दोस्तों आपका 9x आ जाएगा। कितना आ जाएगा, अंडर रूट में 9x, है ना। कुछ दोस्तों बच्चे सोचते हैं कि प्लस माइनस आएगा या नहीं, तो दोस्तों अभी आप सिर्फ प्लस यूज़ करेंगे, ठीक है। जब माइनस आएगा तो मैं आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगा, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ प्लस यूज़ करेंगे अभी, है ना। तो आपके मन में अगर आ रहा हो प्लस माइनस नहीं यूज़ करना है तो सिर्फ आपको अभी प्लस यूज़ करना है, क्योंकि हम सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट में जा रहे हैं। इसका answer है कि हम फर्स्ट क्वाड्रेंट में हैं इसलिए हम इसको प्लस यूज़ कर रहे हैं। निगेटिव हम तब यूज़ करते हैं अगर हमें नीचे का भी एरिया यूज़ करना होता है, ठीक है ना। अभी हमें सिर्फ फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो हम यहाँ सिर्फ प्लस ही यूज़ कर रहे हैं, इसलिए y बराबर अंडर रूट 9x आ जाएगा। तो क्या हमें y की वैल्यू मिल गई, y बराबर अंडर रूट 9x मिल गया, हाँ मिल गया। तो क्या आप इसको दोस्तों ऐसा भी लिख सकते हैं, y बराबर, देखिए जो 9 है इसको आप 3 का स्क्वायर लिख सकते हैं या नहीं, या 3 इंटू 3 लिख दीजिए। देखिए 9 को 3 इंटू 3 तो लिख ही सकते हैं, और क्या है अंडर रूट में x है। देखिए 9 को 3 3 और क्या है x है, है ना। अब देखिए दोस्तों ये तो सबने सिखाया है ना आपको कि रूट के अंदर अगर पेयर हो जाए, रूट के अंदर क्या है पेयर, पेयर मतलब एक दो एक जैसे आ जाएं, तो 3 और 3 एक जैसे आ गए ना, तो ये रूट से बाहर आ जाएगा एक बार, तो 3 एक बार बाहर आएगा, दो बार नहीं सिर्फ एक बार, तो 3 बार आ गया। और जो अकेले होते हैं रूट के अंदर वो रह जाते हैं रूट के अंदर। तो ये y बराबर आपका क्या है दोस्तों 3 रूट एक्स, समझ गए ना। स्क्वायर हटाया तो आपका क्या लगा, अंडर रूट लग गया, और अंडर रूट में 9 को हमने 3 इंटू 3 लिखा। अब जो पेयर में है उसको बाहर कर दीजिए और बाकी जो बचा उसे अंदर कर दीजिए। तो y की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, 3 रूट एक्स। तो बस सिंपल y की जगह आप क्या पुट करेंगे, 3 और क्या आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर रूट एक्स आ जाएगा, और क्या आ जाएगा dx। इस y की जगह ही तो पुट कर दिया हमने 3 रूट एक्स और क्या लिख दिया dx। यहाँ क्या है दोस्तों 2 और यहाँ क्या है दोस्तों 4 हो जाएगा, है ना। बस अब इसका एरिया तो बहुत ईजी है। देखिए एरिया बराबर, देखिए दोस्तों 3 क्या है कांस्टेंट है, अब integration करना है कुछ नहीं करना, समझ गए ना। और ये dx है इसलिए हमने x की लिमिट पुट करी है, dx है इसलिए हमने x देखा है कि 2 से कहाँ तक है, ये 4 तक है। अब देखिए 3 कांस्टेंट है, चुपचाप से इसे बाहर कर दीजिए तो 3 बाहर आ गया आपका। अंदर क्या बचा, अंदर बचा 2, क्या बचा 4, और क्या बचा आपका दोस्तों रूट एक्स डी एक्स। ये समझ गए ना। बस 3 क्या है आपका एक कांस्टेंट नंबर है, इसलिए मैंने 3 को क्या कर दिया दोस्तों बाहर कर दिया, ठीक है ना। अब इसके आगे क्या करना है हमको, इसके आगे हमें क्या करना है, रूट एक्स का दोस्तों integration करना है ना। तो रूट एक्स को, अब ये भी एक चीज़ सिखाई थी कि रूट एक्स को आप x की पावर 1/2 लिख सकते हैं, हाँ या ना। x की पावर क्या लिख सकते हैं 1/2, तो a बराबर 3 2 से 4, यही चीज़ रूट एक्स की जगह क्या लिखेंगे अब x की पावर 1/2, तो यहाँ लिख दीजिए अब x की पावर 1/2 dx है ना। अब x की पावर 1/2 कांस्टेंट है तो इसका integration होगा x की पावर n dx है, मतलब x की power n plus 1 upon n plus 1 है ना। तो ये आपका n है, तो जल्दी से चलिए इसका वो कर देते हैं 3 ये वाला, और 2 से 4 x की पावर कितना हो जाएगा 1/2 प्लस 1, हाँ या ना, क्या हो जाएगा 1/2 प्लस 1 n plus 1 upon में भी क्या आ जाएगा दोस्तों 1/2 प्लस 1 और d, ये dx आ जाएगा। देखिए dx नहीं आएगा दोस्तों, क्यों? क्योंकि जब integration हो जाता है, देखिए छोटी सी मिस्टेक है कि जब integration हो जाता है दोस्तों तब क्या होता है, जब ये integration हमने कर दिया ना कि x की पावर 1/2 प्लस 1 1/2 प्लस 1, तो हम क्या करते हैं दोस्तों ये integration का साइन हटा देते हैं, dx हटा देते हैं। तो ऐसी गलती आप नहीं करेंगे, समझ गए ना, क्योंकि हमने यहाँ पर x की पावर 1/2 प्लस 1 1/2 प्लस 1 integration कर दिया, तो आपको अपर लिमिट यहाँ लगानी है, ये वाली अपर लिमिट, और लोअर लिमिट आपको कहाँ लगानी है, यहाँ लगानी है, और ब्रैकेट लगा देना होता है, है ना। तो integration जैसे ही आप कर देंगे, ये लगा दिया ना हमने 1/2 प्लस 1 1/2 प्लस 1, तो integration का साइन ये वाला सांप वाला जो साइन होता है इसे हटा देंगे, dx को हटा देंगे और ऐसे ब्रैकेट लगा देंगे, ऊपर अपर लिमिट रख देंगे, नीचे लोअर लिमिट रख देंगे, सिंपल, ठीक है ना। अब इसे थोड़ा solve करते हैं, देखिए आगे वाले पेज पर, तो कितना हो जाएगा ये 3 x की पावर दोस्तों 1/2 प्लस 1 यहाँ पर था और अपॉन में 1/2 प्लस 1 यहाँ पर है, और लिमिट कितनी है 4 से 2 है, है ना। तो चलिए आगे देखते हैं इसे। देखिए ये कितना है आपका 3, और देखिए अब पहले क्या पुट करते हैं अपर लिमिट, लेकिन उससे पहले हम इसे थोड़ा सा solve कर देते हैं अच्छे से। तो इसे क्या हो जाएगा x की पावर 1/2 प्लस 1 कितना होगा, 2 इधर आएगा एलसीएम में, 2 प्लस 1 3/2 आ जाएगी, और इधर इसे solve करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, ये भी आपका कितना आ जाएगा 3/2 आ जाएगा, 2 प्लस 1 अपॉन 3/2, ये आ जाएगा 4 और ये आ जाएगा यहाँ पर 2 आ जाएगा, है ना। देखिए दोस्तों आप जल्दी से इसे चेक करते हैं, क्या ये कितना है आपका 3, ठीक है, और अंदर अगर आप देखें तो ये जो सबसे नीचे होता है ये ऊपर चला जाता है, तो ये आ जाएगा आपका 2/3 और x की पावर 3/2। कैलकुलेशन है ये तो कर लेंगे आप, है ना, तो जल्दी से देख लीजिए आप, ये तो आया। अब देखिए दोस्तों ये 2/3 से बाहर कर दीजिए आप, तो ये कितना होगा 3 इंटू 2/3, ये 2/3 बाहर कर दिया ब्रैकेट से, और अंदर क्या बचा x की पावर 3/2 बचा, और ऊपर क्या है 4 और नीचे क्या है 2 है, है ना। समझ गए ना इतना। देखिए दोस्तों अब 3 से 3 कैंसिल कर दीजिए, तो इधर तो बचा सिर्फ 2 बचा, है ना। अब जल्दी से अपर लिमिट पुट कर दीजिए और फिर लोअर लिमिट पुट कर दीजिए, तो यहाँ पर लिमिट पुट होगी तो क्या आएगा 4 की पावर 3/2, 4 की power 3/2 minus lower limit put करेंगे क्या आएगा 2 की पावर 3/2 आ जाएगा, है ना। अब देखिए 2 ये रहा, 4 की पावर दोस्तों पिछली बार सिखाया था कि 4 को आप क्या लिख सकते हैं 2 का स्क्वायर लिख सकते हैं, है ना। और इसकी पावर कितनी हो जाएगी अब 3/2 माइनस 2 की पावर दोस्तों 3/2 है ना, क्या है 2 की पावर 3/2। तो इसको आप ज़रा समझिए, देखिए 2 की पावर दोस्तों 3/2 को आप क्या 2 की पावर 1 प्लस 1/2 लिख सकते हैं। अगेन 3/2 इतना ही तो होता है, ज़रा चेक कर लीजिए, 1 प्लस 1/2 ही तो होता है, मतलब 3/2 होता है दोस्तों 1.5, डेढ़ होता है, डेढ़ अगर आप समझते हैं तो 1.5, 1.5 को हम 1 प्लस 0.5 लिख सकते हैं, 1 प्लस 1/2 भी लिख सकते हैं, तो 1 प्लस 1/2 लिख सकते हैं ना। और दोस्तों अगर ये पावर ऐड हो रही है तो हम इसको 2 की पावर 1 मल्टीप्लाई 2 की पावर 1/2 भी लिख सकते हैं, हाँ या ना। 2 की पावर 1 और 2 की पावर 1/2 भी लिख सकते हैं, ये समझते हैं ना। अगर ऐसा होता है 2 की पावर 1 2 की पावर 1/2 तो हम इसे ऐसा लिख सकते हैं, तो हम इसको भी तो ऐसा लिख सकते हैं। तो ये कितना हो जाएगा 2 की पावर 1 अलग मल्टीप्लाई 2 की पावर 1/2। तो पावर अलग अलग कब होती है, जब इसके नीचे हम अलग अलग बेस दे देते हैं ना। तो क्या मैं इसको दोस्तों 2 और 2 की पावर 1/2 को हम रूट भी तो लिख सकते हैं, तो क्या मैं इसे 2 √2 लिख सकता हूँ या नहीं। बहुत ईजी चीज़ है कि 2 की पावर 3/2 को 2 की पावर 1 प्लस 1/2 लिखा, 2 की पावर 1 अलग कर दिया और 1/2 अलग कर दिया, समझते हैं ना, क्योंकि यहाँ बीच में प्लस है तो इस यहाँ मल्टीप्लाई आ जाता है, तो मल्टीप्लाई 2 की पावर 1/2, 2 की पावर 1 तो ये रहा 2 ही हो गया, 2 की पावर 1/2 को हमने क्या लिख दिया √2 लिख दिया, समझ गए ना। तो इसकी पावर 2 की पावर 3/2 को हम क्या लिख सकते हैं 2 √2 लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसकी जगह आप क्या लिख सकते हो दोस्तों 2 √2 लिख सकते हो, ठीक है ना। अब यहाँ क्या है दोस्तों 2, और यहाँ देखिए अगर पावर के ऊपर पावर हो, अभी सिखाया था पावर कैंसिल हो जाती है, तो यहाँ क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ आ जाएगा आपका 2 की पावर 3 आ जाएगा, कितना आ जाएगा 2 की पावर 3 माइनस 2 √2 आ जाएगा, ठीक है ना। ये 2 हो जाएगा, 2 की पावर 3 कितना होता है 2 2 जा 4 2 जा 8 हो जाएगा, माइनस 2 √2 हो जाएगा, समझ गए ना। 2 की पावर 3 कितना हो गया 8। अब आप इसको इंटू कर दीजिए तो देखिए 8 2 जा 16 और माइनस कितना हो जाएगा माइनस 4 √2 हो जाएगा, 2 2 जा 4 √2। और आपको एंड में क्या लिखना है स्क्वायर यूनिट, क्योंकि ये क्या है दोस्तों एरिया है, तो ये कितना आ जाएगा 16 माइनस 4 √2 स्क्वायर यूनिट। तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा इस question का answer. तो सेम टू सेम दोनों question थे ना, तो I hope आपको ये दोनों question बिल्कुल क्लियर हो गए हों, ठीक है। यहाँ एक छोटी सी गलती हो गई थी, मैंने integration का साइन नहीं हटाया था, उसके लिए प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। बहुत छोटी बात है कि integration हो जाए तो इस साइन को हटा दें, dx को हटा दें और दो ब्रैकेट लगा दें ऐसे करके, फिर अपर लिमिट यहाँ लोअर लिमिट यहाँ, फिर पुट कर दीजिए, answer आ जाएगा। तो सेम था ना, पैराबोला बनाइए, लाइन बनाइए, फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो ये वाली लाइन बनाइए एक्स एक्सिस वाली, है ना। और छोटे से एरिया पहले के लिए क्या हो जाएगा y dx हो जाएगा रेक्टेंगल का, फिर y की जगह पर आप ये वाली वैल्यू पुट कर दीजिए और लिमिट क्या होंगी आपकी, जहाँ से स्टार्ट है जहाँ पर ख़त्म है, तो 2 से 4 लिमिट हो गई, और y की जगह यहाँ से वैल्यू निकाली 3 √x, जिसको हमने यहाँ पुट कर दिया। सिंपल integration करिए, आपका answer आ जाएगा। I hope दोस्तों ये दोनों question आपको क्लियर हो गए हों।
तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट question करते हैं। नेक्स्ट question क्या है, देखिए ज़रा पढ़िए इसे अच्छे से। Find the area of the region bounded by x square बराबर 4y, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर बराबर 4y समझ गए होंगे, ये क्या पैराबोला। y बराबर 2, y बराबर 4, ये क्या हो जाएंगी दोस्तों, लाइन है ना। And the y axis in the first quadrant, ठीक है। तो चलिए इसका फिगर बना के समझाते हैं बहुत आराम से। देखिए question नंबर थर्ड लिख लीजिए आप, बिल्कुल ईजी है, सेम टू सेम वैसा ही जैसे अभी किए थे ना। तो क्या है आपका, देखिए दोस्तों पहली इक्वेशन है आपके एक्स स्क्वायर बराबर 4y है ना, और लाइन क्या है आपकी y बराबर 2 और y बराबर क्या है 4, ठीक है ना। और दोस्तों लास्ट में क्या दे रखा है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ठीक है, और साथ में ये भी दे रखा है वाई एक्सिस, ठीक है। तो इसको भी समझा देंगे आराम से। देखिए दोस्तों अब एक्स स्क्वायर बराबर 4y आपको पता है ये क्या है, एक पैराबोला है ना, क्योंकि एक्स की पावर 2 और वाई की पावर 1 होगी तो ये पैराबोला होगा। ये क्या है दोस्तों, ये एक लाइन है, ये क्या है, ये भी एक क्या है, लाइन है, है ना। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, लाइन, ओके। अब सबसे पहले हमें क्या बनाना चाहिए, इसका डायग्राम बनाना चाहिए, फिगर। तो देखिए इधर बनाते हैं, ये क्या हो जाएगा आपका, एक्स एक्सिस हो जाएगा इधर की तरफ, और ये क्या हो जाएगा दोस्तों, वाई एक्सिस हो जाएगा, है ना। अब थोड़ा याद करिए, एक्स स्क्वायर बराबर 4y, ये कैसा वाला पैराबोला है, किस तरफ बनेगा। देखिए स्टार्टिंग में बताया था ना कि एक्स स्क्वायर बराबर 4y type का पैराबोला, टाइप 2 टाइप का है ना ये, टाइप 2 वाला। तो एक्स स्क्वायर बराबर y, 2y, 4y में आप कैसा बनाएंगे, इस तरह का ऊपर वाला, मतलब वाई एक्सिस की तरफ वाला पैराबोला, ओके। तो बना देते हैं ऐसे जल्दी से। देखिए तो इसमें कैसा पैराबोला होगा दोस्तों, ये पैराबोला आपका ऐसे ही हो जाएगा ना, ऐसे वाला, हाँ या ना, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर बराबर 4y वाला है, ठीक है। वो वाई स्क्वायर बराबर 4x type का था, ये एक्स स्क्वायर बराबर 4y है, है ना। तो आपको यही चेक करना होता है कि ये एक्स के ऊपर स्क्वायर है तो ऐसा, वाई के ऊपर स्क्वायर है तो ऐसा, समझ गए ना, इस तरीके से, ओके। तो ये वाई एक्सिस की तरफ बनेगा पैराबोला। देखिए पैराबोला बन गया, y बराबर 2, y बराबर 4, लाइन से है ना। तो y क्या है, देखिए ये कितना है y 1, ये कितना है y 2, ये कितना है 3, ये कितना है 4, ऐसे लिख सकते हैं ना। अब y बराबर 2 आपको याद होगी कि लाइन कैसी होती है, y पर जाइए और 2 पर आपको क्या करना है दोस्तों, 2 पर एक लाइन खींचनी है, हाँ या ना, ठीक है। ये y बराबर किसकी हो गई, ये y बराबर 2 की लाइन हो गई, ओके। अब y बराबर 4 की लाइन कहाँ है, ये रहा y बराबर 4, यही तो पॉइंट है, ये 2 था, ये कौन सा है 4, तो 4 पर एक लाइन कर दीजिए, समझ गए ना, y बराबर 4 पर लाइन हो गई। देखिए ये भी स्टार्टिंग में समझा दिया है ना, ये रहा, ये टाइप 2 वाली लाइन है ना, y बराबर 3, y बराबर 4, तो ऐसे ही तो थी 1, y बराबर 1 कीजिए, 2 कीजिए, 3 कीजिए, 4 कीजिए, ओके। तो y बराबर 4 और y बराबर 2 की लाइन भी आ गई।
अब एंड the Y axis लिखा है। अब देखिए वाई एक्सिस आपकी यही तो है, तो एक तो ये लाइन हो गई वाई एक्सिस, वाई बराबर 2 वाली लाइन ये वाली हो गई है ना, वाई बराबर 4 वाली लाइन ये हो गई, और पैराबोला की साइड ये हो गई। तो हमको दोस्तों कौन सा एरिया फाइंड करना है, हम लोगों को ये वाला एरिया फाइंड करना है ना, ये वाला, हाँ या ना, यही तो एरिया फाइंड करना है। अब देखिए दोस्तों एक छोटा सा कंसेप्ट है, बहुत छोटा है, इसे समझिएगा। पिछली बार क्वेश्चंस में हमारा इस तरीके से ग्राफ आ रहा था ना, यही तो था सेकंड वाला question, इस तरीके से ग्राफ आ रहा था। तो हम ऐसे रेक्टेंगुलर स्ट्रिप ले रहे थे ताकि हमें dx मिले, है ना। इसमें हम थोड़ा सा नया सीखते हैं, अच्छा सा देखिएगा। इसमें हम दोस्तों अगर स्ट्रिप लेंगे ना, हम ऐसे की जगह ऐसे भी स्ट्रिप ले सकते हैं। कैसे? ऐसे। तो हम इस बार स्ट्रिप कैसे लेंगे, मतलब जो हम रेक्टेंगल बनाते हैं वो कैसा बनाएंगे, इस तरीके से बनाएंगे। ओके, तो इस तरीके से जब हम दोस्तों रेक्टेंगल बनाएंगे तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे x। Okay, और इस छोटे से को हम क्या बोलेंगे दोस्तों, dy। क्या बोलेंगे इसे हम, dy बोलेंगे। देखिए इस तरीके के ग्राफ अगर इस तरफ होंगे तो फिर हम वैसे वाले y dx लेंगे, लेकिन ऐसे होंगे तो हम x और dy लेंगे। देखिए यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, ये दिख रहा है ना कि ये वाला जो एक छोटा सा एरिया है इसको हम क्या मानेंगे, x मानेंगे, और इसको क्या मानेंगे हम, छोटे से को dy मानेंगे। जो लेंथ हो जाएगी वो dy और ब्रेड्थ x, समझ रहे हैं ना, ठीक है। और जब भी फिगर इस तरीके से आएगा दोस्तों, जो पहले करा था इस तरीके से फिगर अगर आएगा इधर की तरफ तो हम इसको ऐसा मानेंगे, ठीक है। आगे जाके मैं आपको और अच्छे से समझाऊंगा कि हम दोनों से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी आप ये नया तरीका समझिए आराम से कि ये क्या हो जाएगा आपका x हो जाएगा, और ये थोड़ा सा जो y की तरफ है इसे क्या मानेंगे, dy। dy क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये y की तरफ है तो इसलिए ये थोड़ा सा है, बहुत छोटा था है ना, बहुत छोटे सी चीज़ को हम dy बोलते हैं, तो इसलिए हम इसे क्या ले रहे हैं, dy। और ये काफ़ी बड़ा है इधर, ठीक है, किसकी तरफ है, x की तरफ, तो इसे हम क्या ले रहे हैं, x ले रहे हैं, समझ गए ना। तो यहाँ अगर मैं एक छोटा सा रेक्टेंगल बनाऊँ आपके लिए, यही वाला, ये वाला जो रेक्टेंगल है ये वाला यहाँ पर, तो ये क्या है आपका dy है ना, और ये क्या है दोस्तों x है, समझ रहे हैं ना, यही तो है रेक्टेंगल आपका। ओके, तो इस रेक्टेंगल का एरिया कितना हो जाएगा, देखिए एरिया ऑफ रेक्टेंगल बिल्कुल सेम टू सेम कितना हो जाएगा इसका, x into dy तो हो जाएगा। रेक्टेंगल क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ कितना हो जाएगा इधर, x into dy हो जाएगा। ओके, समझ गए ना इतना। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर हमको अगर आप देखेंगे रेक्टेंगल ऐसे कितने सारे होंगे, ढेर सारे होंगे ना, ये रहा एक, ये रहा, ये सबको हमें क्या करना है, ये तो एक रेक्टेंगल का एरिया है, ये क्या है, एक रेक्टेंगल का एरिया, और हमको ये पूरा एरिया फाइंड करना है, तो यहाँ ढेर सारे रेक्टेंगल होंगे ना, ठीक है। तो ये रेक्टेंगल कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, y बराबर 2 से, क्योंकि इधर क्या है, dy है तो हम लिमिट्स भी किसकी यूज़ करेंगे, y की। तो y कहाँ से स्टार्ट हो रहा है आपका 2 से, y कहाँ तक जा रहा है आपका 4 तक। कहाँ से स्टार्ट है 2 से और कहाँ जा रहा है 4 तक। देखिए यहाँ भी लिखा है, तो y 2 से स्टार्ट करा है इसलिए 4 तक जा रहा है। तो हम यहाँ पर जो लिमिट देंगे integration में वो कहाँ से देंगे आपकी 2 से 4 तक देंगे। समझ गए ना। अगर यहाँ y बराबर 1 होता तो हम यहाँ से स्टार्ट करते, y बराबर 1 से 4 करते। यहाँ 4 की जगह अगर 6 होता तो हम y बराबर 2 से 6 तक जाते। समझ रहे हैं ना, जहाँ से जहाँ तक है y वही वाली लिमिट्स देंगे। और dy जब भी आप मानेंगे तो आप यहाँ पर लिमिट्स किसकी लगाएंगे दोस्तों, y की। अगर dy है तो y की लिमिट्स लगाएंगे आप, किसकी y लगाएंगे, y की लिमिट्स। समझ गए ना। अगर आप dx मानते हैं तो x की लिमिट और dy होगा तो y की लिमिट्स। इजी है ना काफ़ी। तो बस देखिए एरिया बराबर integration 2 से 4 दोस्तों, समझ गए ना इतना कि ये एक स्ट्रिप का है इतना, और integration कर देंगे तो ये सारे स्ट्रिप के एरिया में मिल जाएंगे, ये सारे छोटे छोटे जितने भी होंगे सबके एरिया मिल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों पिछली बार हम y की वैल्यू ढूंढते थे, इस बार हम किसकी वैल्यू ढूंढेंगे, इस x की। तो x की वैल्यू आपको कहाँ से मिलेगी, x की वैल्यू आपको यहाँ से मिल जाएगी ना। देखिए अगर x² बराबर 4y है तो x कितना आ जाएगा, ये स्क्वायर हटता है तो क्या आता है, इधर रूट आ जाता है ना सामने, कितना आ जाएगा दोस्तों 4y आ जाएगा ना अंडर रूट में, हाँ या ना। इधर से स्क्वायर हटाया तो इधर रूट ही तो लगेगा, ठीक है। अब इसको आप 4 को 2 इंटू 2 इंटू वाई भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। और 2 और 2 किस में आ रहा है, पेयर में, तो ये रूट से बाहर आ जाएगा, y अकेला है तो y अंदर रह जाएगा, ओके। तो x बराबर कितना आ जाएगा आपका, x बराबर यहाँ से देखेंगे तो कितना आ गया आपका 2 रूट वाई आ गया ना, ठीक है। तो हमें यहाँ पर लास्ट में x की वैल्यू पुट करनी होगी ना, तो x कितना हो जाएगा आपका 2 रूट वाई dy, okay. दोस्तों प्लीज़ कंफ्यूज मत होइएगा कि इस बार हमने dy क्यों लिया है, ठीक है ना। हम दोनों ले सकते हैं, इसलिए आपको ये तरीका भी अच्छे से आना चाहिए। आप dx वाला भी ले सकते हैं, आप dy वाला भी ले सकते हैं, इसलिए आपको dy वाला समझाया जा रहा है, ठीक है। और बस दो ही होते हैं, या तो dx वाला या dy वाला, और तीसरा कोई नहीं होता। तो टेंशन नहीं लेनी, आराम से इसे solve करिएगा, बहुत आराम से, ठीक है। तो इतना करने के बाद और धीरे धीरे आप जैसे जैसे आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते जाएंगे ना, आपको खुद से चीज़ें समझ आ जाएंगी कि हम कब कौन सा यूज़ करेंगे, ओके। तो एरिया बराबर क्या हो जाएगा, देखिए अब ये 2 क्या है दोस्तों, कांस्टेंट है, तो इसे integration से बाहर कर देते हैं, है ना। और यहाँ कितना आएगा 2 से 4, ये 2 से 4, ये 2 बाहर आ गया। अब देखिए रूट वाई को बहुत बार बताया ना कि रूट वाई को आप y की पावर 1/2 भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ y की पावर इसे क्या लिख दे रहा हूँ मैं 1/2, और इधर क्या लिख देते हैं dy, ठीक है। अब एरिया बराबर 2 टाइम्स ऑफ 2 से 4 देखिए 2 से 4 भी हटा देते हैं, क्यों? क्योंकि अब दोस्तों y की पावर 1/2 dy है ना, तो इसका integration कर देते हैं। कैसे? वैसे ही जैसे x की पावर n dx का करते हैं, कैसे? X की power n plus 1 upon n plus 1, अगर यहाँ y होगा तो y की power n plus 1 upon n plus 1, ठीक है। तो इसका integration अगर आप करेंगे अब कितना आ जाएगा, y की पावर 1/2 प्लस 1 अपॉन 1/2 प्लस 1, समझ गए ना। 1/2 n plus 1 upon में भी n plus 1, ऊपर क्या आ जाएगी अपर लिमिट ये वाली, नीचे क्या आ जाएगी लोअर लिमिट ये वाली। ओके, अब a बराबर 2 टाइम्स ऑफ, देखिए ये ऊपर कितना हो जाएगा y की पावर 3/2 अपॉन यहाँ कितना हो जाएगा 3/2, समझ गए ना। ये 2 इधर गया, 2 प्लस 1 3/2 3/2 4, और नीचे क्या आ जाएगा आपका 2 आ जाएगा। ओके, अब इसे आप चाहें तो और थोड़ा ठीक कर सकते हैं, कैसे? देखिए इधर a बराबर कितना हो जाएगा आपका, ये 2 कहाँ चला जाएगा दोस्तों, ऊपर चला जाएगा ना, तो 2 और ये कितना हो जाएगा 2/3, ये 2 ऊपर गया तो यहाँ नीचे 3, 2/3 y की पावर 3/2 और 4 और 2 आ जाएगा, समझ गए ना, ठीक है। अब इसको 2/3 को क्या कर लेते हैं, बाहर कर लेते हैं, क्योंकि ये क्या है कांस्टेंट है, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा 2 इंटू 2/3, जो कितना हो जाएगा आपका, जो हो जाएगा आपका a बराबर 2 इंटू 2/3 मतलब 4/3 हो गया ना, और अंदर क्या है y की पावर 3/2 और क्या है ऊपर 4 और कितना है 2 है, ठीक है। अब पुट कर दीजिए जल्दी से y 4/3, ठीक है। पहले क्या पुट करेंगे हम, 4 पुट कर देंगे इधर, तो 4 की पावर कितना आ गया 3/2, ठीक है ना। अपर लिमिट पुट कर दी पहले y की जगह, फिर माइनस y की जगह क्या पुट कर देंगे आप लोअर लिमिट, तो y क्या कितना आ गया ये 3/2 आ गया। ओके, अब एरिया बराबर 4/3, ठीक है। 4 को आप क्या लिख सकते हैं, अगेन 2 की पावर 2 लिख सकते हैं, पिछली बार दो बार समझाया ना कि 4 को 2 की पावर 2 और इसकी पावर कितनी हो जाएगी दोस्तों 3/2। ओके, माइनस 2 की पावर 3/2 को दोस्तों 2√2 लिख सकते हैं, हाँ या ना। देखिए पिछली बार समझाया है बिल्कुल सेम टू सेम कि 2 की पावर 3/2 को पिछले question में 2 की पावर 3/2 को 2 की पावर 1 1 प्लस 2, 2 की पावर 1 इंटू 2 की पावर 1/2 मतलब 2√2 लिख सकते हैं इसको, पिछली बार भी लिखा था ना। तो 2 की पावर 3/2 को आप क्या लिख सकते हो दोस्तों, 2 √2 लिख सकते हो। ओके, तो एरिया बराबर कितना आ जाएगा आपका 4/3। देखिए अब 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, पावर कैंसिल हो जाती है, तो ये कितना आया 2 की पावर 3 माइनस 2√2 आ गया, है ना। अब इसको आप ज़रा solve कर लीजिए, बहुत आसान है ये तो। 4/3, 2 की पावर 3 कितना हो जाएगा, 2 2 जो 4 2 जाए, 3 बार इंटू करना है तो ये आ गया 8 माइनस 2 √2। ओके, अब इसका आप इंटू अंदर कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, 4 इंटू 8 कितना आ जाएगा 32, और 4 इंटू 2 कितना हो जाएगा, 4 2 जा 8 √2 अपॉन कितना आ जाएगा, ये 3 आ जाएगा सबके नीचे ना। और एंड में आप स्क्वायर यूनिट चेक कर लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है ना। और आप answer चेक करेंगे तो दोस्तों ये बिल्कुल सही answer होगा। तो दोस्तों I hope ये तीनों question आपको बिल्कुल बेहद क्लियर हो गए हैं। और ठीक है, इन तीनों question में जो 11th का छोटा सा कंसेप्ट था वो तो आपको समझ आ ही गया होगा कि पैराबोला कैसे बनाते हैं, लाइंस कैसे बनाते हैं, ठीक है, और एरिया कैसे फाइंड करते हैं। अब जो दोस्तों आगे के question है ना, 4 से लेकर आगे के, ठीक है, ये question मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में डाल दूंगा क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, अभी 1 घंटे से ज़्यादा की बड़ी हो जाएगी, है ना। लेकिन फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब तक आप थोड़ा ये एलिप्स के बारे में खुद से देख लें थोड़ा सा 11th में। वैसे मैं नेक्स्ट वीडियो में पूरा एलिप्स भी आपको समझा दूंगा कैसे बनाते हैं और आगे ये सर्कल कैसे बनाते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी थोड़ी मेहनत आप भी कर सकते हैं ना कि एक बार एलिप्स चेक कर लें ये कैसे बनते हैं, जिससे आपको जब वीडियो मिलेगी ना वाली तो आपको बेहद अच्छे से समझ में आएगा वो। ओके, तो प्लीज़ इतनी सी रिक्वेस्ट मानिएगा कि प्लीज़ आप एक बार एलिप्स चेक कर लीजिएगा। और बाकी जो नेक्स्ट question है ना, 3 से आगे के question मैं सारे नेक्स्ट पार्ट में डाल दूंगा। ओके, तो अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार इसको लाइक कर देना, ठीक है। अगर आपको थोड़ा भी लगा होगी एरिया रिलेटेड टू सर्कल आपको अच्छे समझ में आ गया हो 8.1। और कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट करना, मुझे पता चल जाएगा कि आपको कैसी चीज़ों में डाउट आ रहा है। तो कोई भी डाउट हो प्लीज़ कमेंट करना ताकि मैं आपको और अच्छे से समझा सकूँ। और दोस्तों प्लीज़ शेयर करना ये वीडियो, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बच्चों के काम आएगी और जिन बच्चों को नहीं आ रही 8.1 समझ में, I hope उनके भी समझ में आ जाए। तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा इसको, आप शेयर नहीं करते हैं ये गंदी बात है, प्लीज़ शेयर करिएगा। और फर्स्ट टाइम आए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल को, ताकि आपको जल्दी जल्दी वीडियोस मिले, जल्दी जल्दी आपका ncert course ख़त्म हो जाए। और दोस्तों अगर मेंबरशिप में जुड़ना चाहते हैं 95 प्लस वाली मार्क्स वाली, तो जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए, टाइम बहुत कम है, फीस भी बहुत कम है इसकी 300, ठीक है, जिसमें आपको जल्दी से वेबसाइट पर भी आने का मौका मिल जाएगा और आपके परसेंटेज भी 95 प्लस आ सकते हैं। ओके, तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इतना सारा टाइम देने के लिए और इतनी देर साथ मेरे साथ पढ़ने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, ऑलवेज खुश रहिए आप।